इससे पिछले मॉड्यूल में हमने Literature Review के चैप्टर में जो तीन सेक्शंस बनाए जाते हैं उनका उनकी वजाहत की। उनमें से पहला सेक्शन जो था वो Explaining Variables पे था। अब मैं आपके सामने वो पॉइंट्स रखूँगा जिनको आप इस्तेमाल करते हुए इस सेक्शन को कॉम्प्रिहेंसिवली लिख सकें। Explaining Variables से मुराद है आप अपनी स्टडी के वेरिएबल्स को बयान करें तो उसको करने के लिए आपको करना क्या होगा। मसलन सबसे पहले तो आपको उन वेरिएबल्स के ऊपर एक्सटेंसिव रीडिंग चाहिए। अमूमन रिसर्चर्स एक प्री ऑक्यूपाइड माइंड के ज़रिए से लिटरेचर को अप्रोच करते हैं, यानी मैंने अपने जहन में एक बात सोच रखी है और मैं लिटरेचर को इस लेंस से देखना चाहता हूँ कि वो बातें जो मेरे प्री कंसीव्ड आइडियाज़ को सपोर्ट करें वो मैं पिक करता हूँ, और वो बातें जो मेरी अंडरस्टैंडिंग से या मेरे प्री कंसीव्ड आइडिया से हट जाती हैं तो उनको मैं इधर इग्नोर करता हूँ या उनको बयान नहीं करता फिर अपने उसमें चैप्टर में। ये नहीं करना चाहिए। आपकी स्ट्रेंथ इस बात में है कि आप जिस वेरिएबल को भी ले रहे हैं, मिसाल के तौर पे मैं इंटेलिजेंस के वेरिएबल को लेता हूँ तो उसकी बेशुमार डेफिनेशंस मौजूद हैं। मुझे उन तमाम को इनकम्पास करना, इससे मुराद है उन तमाम का ज़िक्र करना, उनके उनको बयान करना चाहिए। ये आपकी रीडिंग की विड्थ को इंश्योर करता है। और जब आप वो तमाम व्यूज़ या वो तमाम डेफिनेशन सामने रखते हैं लोगों के जिनमें वो लफ्ज़ या वो वेरिएबल इस्तेमाल हो चुका होता है, तो इससे आपकी रीडिंग की एक्सटेंसिवनेस का पता चलता है। इसके अगला स्टेप ये है कि जब आप उन सबको बयान कर लें तो आप फिर एक लिस्ट बना लें उसमें से कि तमाम डेफिनेशंस के अंदर मुश्तरक बातें क्या हैं, ऐसी बातें जो उस वेरिएबल से मुतल्लिक हैं और ऑलमोस्ट हर आदमी जो उसको बयान करता है, एक्सप्लेन करता है, वो उन बातों पे एग्रीड है, उसकी एक लिस्ट बना लें। और अमूमन ये कॉमनैलिटीज़ ज़्यादा होती हैं। उसके बाद आप जो लोगों के उस वेरिएबल को डिफ़ाइन करते वक्त व्यूज़ में डिफरेंसेस हैं उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए, उन डिफरेंसेस को भी एक जगह लिस्ट कर लेना चाहिए। और उस लिस्ट में आपके लिए लर्निंग ये होती है कि अगर आपको लगे कि इनमें से किसी चीज़ के इस्तेमाल से ये डेफिनेशन बेहतर हो जाएगी, इसकी डिस्क्रिप्शन बेहतर हो जाती है समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से और रिसर्च को कंडक्ट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप बिल्कुल उसके मुताबिक इसको अमेंड करने की कोशिश करें, उसको शामिल कर लें। और अगर आप समझते हैं कि इनको शामिल नहीं करना अपनी डेफिनेशन में, तो भी आपके पास उसका लॉजिक या रीज़न मौजूद होनी चाहिए जो आप क्लियरली वहाँ पे बयान कर दें। इससे जो पहले हम एक पॉइंट जिक्र कर रहे थे कि इससे आपकी क्रेडिबिलिटी एज ए रिसर्चर और आपके रिव्यू की कॉम्प्रिहेंसिवनेस जो है वो क्लियर होती है रीडर पे, तो आप उसको एक्सप्लेन करिए। और तीसरी बात ये कि जब आप ये एक्सप्लेन कर लें, आप सिलेक्ट कर लें, फैसला कर लें कि आपकी रिसर्च में ये वेरिएबल किस माने में इस्तेमाल होगा, तो फिर आप उसको ऑपरेशनली डिफ़ाइन कर दीजिए। देखिए, ऑपरेशनल डेफिनेशन से मुराद क्या होती है? आप किसी भी वेरिएबल को जब ऑपरेशनली डिफ़ाइन करते हैं तो आप कतन ये क्लेम करने की कोशिश नहीं कर रहे होते कि यही डेफिनेशन जो मैं कह रहा हूँ ये दुरुस्त है और यही वाहिद तरीका है इसको डिफ़ाइन करने का, इसके अलावा जो कुछ लिटरेचर में लिखा हुआ है वो ठीक नहीं है, ऐसा नहीं है। आप सिर्फ ये कहना चाह रहे होते हैं कि जो भी रीडर इस रिसर्च को पढ़ेगा, अगर वो इस वेरिएबल को मेरे गिवन मीनिंग के मुताबिक दुरुस्त समझता है तो इस रिसर्च के बाकी हिस्से यानी फाइंडिंग्स हैं, रिजल्ट्स वगैरह हैं, डिस्कशंस हैं, वो उसके लिए यूज़फुल हैं। अगर आपके ख्याल में जिस तरह से मैंने इस रिसर्च में इस वेरिएबल को डिफ़ाइन किया है, आपके ख्याल में ये डेफिनेशन इनकम्पासिंग नहीं है, ये दुरुस्त नहीं है या इसमें कोई शॉर्टकमिंग है, तो फिर आपको पढ़ने वाले को यानी जहन में ये रखना चाहिए कि इससे अगली जितनी बातें लिखी हुई हैं वो इस स्कोप के अंदर रहते हुए लिखी गई हैं जिसको मैं ऑपरेशनल डेफिनेशन कह रहा हूँ। मैं कतन ये दावा नहीं करता कि ये डेफिनेशन ही दुरुस्त डेफिनेशन है, लेकिन सिर्फ ये आपको एक तरह से इन्फॉर्म कर रहा हूँ रीडर को कि जनाब अगर आप इस दायरे में रह के जिसमें मैंने इसको डिफ़ाइन किया पढ़ेंगे तो अगले हिस्से आपके रेलेवेंट हैं, वरना अदरवाइज़ हो सकता है कि उनकी यूटिलिटी आपके लिए उस तरह से ना हो जैसा आप सोच के इसको पढ़ रहे हैं। ये बहुत दफ़ा होता है कि सेम वेरिएबल को लोगों ने मुख्तलिफ़ तरीक़ों से डिफ़ाइन किया होता है और मैं रिसर्च पढ़ना शुरू करता हूँ तो पता चलता है कि यार इसकी फ़ाइंडिंग तो मेरे काम तब आएंगी ना जब पहले मेरे जहन में जो कॉन्सेप्ट मौजूद है, let's say motivation variable था, तो मेरे जहन में जो मोटिवेशन का कॉन्सेप्ट मौजूद है इन्होंने उस लफ्ज़ को उसी कॉन्सेप्ट के साथ इस्तेमाल किया, उसी डेफिनेशन से इस्तेमाल किया जो मैं सोच रहा था।
अगर मेरी और रिसर्चर जिसकी मैं रिसर्च पढ़ रहा हूँ डिस्क्रिप्शन ही अलहदा अलहदा हो जाए तो फिर इसका मतलब है कि वो तो मोटिवेशन कह ही किसी और चीज़ को रहा है, तो उसके आगे फाइंडिंग्स वगैरह पढ़ने का तो फ़ायदा उस तरह से नहीं रहेगा। तो ऑपरेशनली डिफ़ाइन करना सिर्फ इस मकसद के लिए होता है। और आप अपने Literature Review के चैप्टर में पहला सेक्शन जो है उसकी क्लोजिंग ऑपरेशनल डेफिनेशंस के साथ करेंगे कि इस पर्टिकुलर स्टडी में इन वेरिएबल्स का ये मतलब होगा, और फिर जस्टिफिकेशन देंगे कि आपने ये मतलब क्यों मुंतखब किया, अपने आप को क्यों इस डेफिनेशन तक लिमिट किया, इससे आपकी रिसर्च के अंदर क्या फ़ायदा मिलेगा। तो यहाँ तक आप इसको पहले सेक्शन में करेंगे। अब देखिए कि इस काम के लिए, इसको करने के लिए आपको लोगों के रिसर्च पेपर्स नहीं पढ़ने, आपको लोगों के रिसर्च पेपर से डेफिनेशंस नहीं मिलेंगी, वो उनकी ऑपरेशनल डेफिनेशंस होंगी। अगर आप उसकी अपनी ऑपरेशनल डेफिनेशन बनाना चाहते हैं तो ये काम आपको किताबों से पढ़ के मिलेगा। अपने मजमून पे पब्लिश्ड किताबें पढ़िए, उन किताबों से आप ज़्यादा बेहतर इनकम्पास कर सकेंगे कि इस इस लफ्ज़ का मतलब क्या क्या होता है या इस वेरिएबल को कैसे कैसे यूज़ करते हैं, और फिर उसमें से आप खुद ऑपरेशनली डिफ़ाइन करिए। दूसरों के रिसर्च पेपर से पढ़ेंगे तो वो तो उनकी ऑपरेशनल डेफिनेशंस हैं और ज़रूरी नहीं कि वो भी करेक्ट हों। तो आप सोर्स पे जाइए, किताबों पे जाइए जहाँ से आप ऑपरेशनल डेफिनेशन ड्रॉ करें।